Very good evening and a very warm welcome आप सभी खूबसूरत बच्चों का हमारे चैनल जिसका नाम है Maths Phobia में बहुत बहुत स्वागत है। आज 3 फरवरी है तो देखते हैं 3 फरवरी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट current affairs के बारे में, ठीक है दोस्तों। हमने पहला और दूसरे फरवरी का current affairs नहीं देखा था तो उसे हम संडे की क्लास में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। आइए पहला क्वेश्चन पूछ रहा है, पहला क्वेश्चन कह रहा है विजिट इंडिया ईयर 2023, ठीक है। आपको पता है कि साल 2023 जो है ये भारत के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्यों इंपॉर्टेंट होने वाला है? क्योंकि भारत जो है वो जी ट्वेंटी की मेजबानी कर रहा है, ठीक है। जी ट्वेंटी सर होता क्या है? तो जी ट्वेंटी जो है ये ग्रुप ऑफ ट्वेंटी है, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी है। इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा? तो इसमें आपको 19 देश देखने को मिलेंगे, साथ ही साथ एक आपको यूनियन देखने को मिलेगा जिसका नाम हो जाएगा यूरोपियन यूनियन। इस यूरोपियन यूनियन में आपको 27 कंट्रीज देखने को मिलेगी, 27 कंट्रीज देखने को मिलेगी। अगर मैं बात करूं जी ट्वेंटी की, तो जी ट्वेंटी की 2022 वाला जो आयोजन था, इसका का, आयोजन कहाँ पे हुआ था? तो इंडोनेशिया के अंदर हुआ था, इंडोनेशिया के अंदर हुआ था। 2023 कौन कर रहा है? तो 2023 जो है ये भारत कर रहा है। कौन कर रहा है? इंडिया कर रहा है। और 2024 की बात करूं तो 2024 में जो जी ट्वेंटी की मेजबानी है वो कौन करने वाला है? ब्राजील करने वाला है, ब्राजील करने वाला है। अगर मैं बात करूं जी ट्वेंटी की प्यारे बच्चों, तो जी ट्वेंटी का जो थीम है, जो आपका थीम है जो भारत ने रखा है वो क्या रखा है? तो वासुदेव कुटुंबकम, वासुदेव कुटुंबकम। साथ ही साथ लोगो भी लॉन्च किया गया है और लोगो क्या हो जाएगा? तो लोगो हो जाएगा लोटस का फ्लावर हो जाएगा। इस लोटस के फ्लावर के आपको सात पत्ते नजर आएंगे और ये सात पत्ते अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स के बारे में बताएंगे, सात अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो ये जी ट्वेंटी की बात थी। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो हमने डिस्कस किया था कि जी ट्वेंटी की बहुत सारी बैठक होने वाली है। इसकी पहली बैठक होती है कहाँ पे? उदयपुर के अंदर। उदयपुर के अंदर कौन से महीने में? दिसंबर महीने में। कौन सी बैठक हुई थी? तो शेरपा की बैठक हुई थी। भारत की तरफ से जी ट्वेंटी की शेरपा कौन है? तो ये कौन हो जाएंगे? अमिताभ कांत। कौन हो जाएंगे? अमिताभ कांत हो जाएंगे, जो कि पहले नीति आयोग, आयोग से जुड़े हुए थे, ठीक है। तो इसमें बहुत सारी बैठक होगी प्यारे बच्चों, ठीक है। ये तो शेरपा की बैठक हुई थी इधर पे उदयपुर में। उसके बाद यहाँ पे आपको बिजनेस ट्वेंटी की बैठक देखने को मिलेगी, साथ ही साथ साइंस ट्वेंटी की बैठक देखने को मिलेगी, यूथ ट्वेंटी की बैठक देखने को मिलेगी, साथ ही साथ आपको फाइनेंस, फाइनेंस की बैठक देखने को मिलेगी, साथ ही साथ आपको बहुत सारी ऐसे बैठक देखने को मिलेगी। और लगभग इसकी टोटल कितनी बैठक होने वाली है? 100 से ज्यादा इसकी बैठक होने वाली है। और ये सारी बैठक कहाँ पे होगी? भारत के अंदर। और इसीलिए भारत क्या चाह रहा है, अब जी ट्वेंटी की मेजबानी करेगा तो बाहर से लोग आएंगे, बाहर से जब लोग आएंगे अपने फैमिली को लेके, इससे क्या होगा? भारत के अंदर टूरिज्म का ग्रोथ होगा। और इसी वजह से ये लोगो लॉन्च किया गया है। लोगो को लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? तो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा। किसके पास है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म? तो जी किशन रेड्डी जी के पास, जी किशन रेड्डी जी के पास। आइए न्यूज क्या है देखते हैं।
न्यूज पूछ रहा है, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following ministry launch the logo of Visit India year 2023। हाल ही में किसके द्वारा, कौन से मंत्रालय के द्वारा विजिट इंडिया ईयर 2023 का लोगो लॉन्च किया गया है? तो मंत्रालय कौन सी हो जाएगी? टूरिज्म। इन दोनों मंत्रालय के मंत्री कौन हो जाएंगे? तो जी किशन रेड्डी जी, जी किशन रेड्डी जी। अगर मैं बात करूं स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री की तो ये किसके पास है? अनुराग ठाकुर जी के पास है। किसके पास है? अनुराग ठाकुर जी के पास है। और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर कौन है? तो एस जयशंकर प्रसाद, एस जयशंकर प्रसाद। अगर मैं बात करूं टूरिज्म मंत्रालय जो है इसने लोगो लॉन्च किया है, लोगो मैंने आपको दिखा दिया है। भारत जो है ये नेशनल टूरिज्म डे कब सेलिब्रेट करता है? नेशनल टूरिज्म डे भारत कब सेलिब्रेट करता है? तो national tourism day Bharat celebrate करता है कब? 25 जनवरी को, यानी कि हाल ही में हमने सेलिब्रेट किया 25 जनवरी को। और कौन सा डे सेलिब्रेट किया जाता है? तो national voters day, national voters day, जिस दिन 1950 को जो इलेक्शन कमीशन है इसकी स्थापना हुई थी। अगर पूछे आपसे कि इंटरनेशनल टूरिज्म डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो इंटरनेशनल लेवल पे प्यारे बच्चों, इंटरनेशनल लेवल पे जो टूरिज्म डे होता है इसका सेलिब्रेशन कब होता है? 27 सितंबर को, ठीक है। तो विजिट इंडिया 2023 का जो लोगो है किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? देखो बजट को ऑलरेडी पास कर दिया गया है, 1 फरवरी को लॉन्च किया गया, किसके द्वारा? तो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर कौन? निर्मला सीतारमन जी, ठीक है। इस बजट में 7 फैक्टर्स पे ध्यान दिया गया है। वो 7 फैक्टर्स कौन-कौन से हो जाएंगे? जैसे आपका इंक्लूसिव डेवलपमेंट हो जाएगा, इंक्लूसिव डेवलपमेंट हो जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे किसके ऊपर बात की जाएगी? तो यूथ के ऊपर बात की जाएगी, यूथ के ऊपर बात की जाएगी। साथ ही साथ फाइनेंशियल सेक्टर पे काम किया जाएगा, ठीक है। ये वो, वो चीजें हैं जिसके ऊपर भारत जो है वो 2023-24 के अंदर काम करने वाली है, ठीक है। तो फाइनेंशियल सेक्टर के ऊपर काम किया जाएगा। साथ ही साथ मैं बात करूं तो इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर बा-, काम किया जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम किया जाएगा। साथ ही साथ बात करूं तो इन्वेस्टमेंट के ऊपर काम किया जाएगा, किसके ऊपर? इन्वेस्टमेंट के ऊपर काम किया जाएगा। साथ ही साथ ग्रीन एनर्जी के ऊपर काम किया जाएगा, किसके ऊपर? ग्रीन एनर्जी के ऊपर पा-, काम किया जाएगा। और साथ ही साथ unleash the potential, unleash the potential के ऊपर काम किया जाएगा। तो ये 7 फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर भारत जो है वो साल 2023-24 में काम करने वाली है। और इसी में, इसी में आपको पता है प्यारे बच्चों, इसी में आपको पता है कि जो भारत है, भारत है उसने मिलेट ईयर कब सेलिब्रेट किया था? तो 2018 में, ठीक है। यूनाइटेड नेशंस के द्वारा कौन सा साल मिलेट ईयर के रूप में घोषित किया गया है? तो 2023 में। भारत का वो कौन सा स्टेट है जिसने 10 नवंबर 2022 को क्या सेलिब्रेट किया है? तो मिलेट डे के रूप में सेलिब्रेट किया है। तो वो कौन सा हो जाएगा? उड़ीसा हो जाएगा। अगर मैं भारत की बात करूं तो भारत जो है ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, किसका? लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है किसका? तो मिलेट का, ठीक है। और एक्सपोर्ट की बात करूं तो भारत जो सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करने के मामले पे कौन से रैंक पे है? तो सेकंड रैंक पे, ठीक है। तो मिलेट जो है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसीलिए प्यारे बच्चों जो इस बार का बजट है कौन से वाला, 2023-24 वाला, इसमें मिलेट से रिलेटेड बातें कही गई हैं। और इसमें क्या कहा गया है कि अब से जो मिलेट है इसे हम श्री अन्ना के नाम से जानने वाले हैं, श्री अन्ना के नाम से जानने वाले हैं। बात स्क्रीन, ठीक है। <clears throat> चलो न्यूज देखते हैं, क्या न्यूज है। पूछ रहा है कि according to the union budget 2023-24, 2023-24 के यूनियन बजट के according where has the centre of excellence been announced to make India a global hub for millets. Bharat को ग्लोबल हब बनाने के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को कहां पे स्थापित किया गया है, क्वेश्चन पूछ रहा है। तो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को स्थापित किया गया है कहां पे, हैदराबाद के अंदर। ये जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस होने वाला है प्यारे बच्चों, ये जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस होने वाला है यहाँ पे क्या होगा, तो मिलेट से रिलेटेड क्या होगा, रिसर्च होने वाला है। मिलेट से रिलेटेड क्या होने वाला है, रिसर्च होने वाला है। साथ ही साथ मिलेट से रिलेटेड क्या होने वाला है, डेवलपमेंट होना है, ठीक है। और ऐसा होने के बाद क्या होगा, तो भारत जो है ये ग्लोबल हब बन जाएगा किसका, तो मिलेट का। मिलेट में क्या क्या आ जाता है प्यारे बच्चों, तो मिलेट में आपको बाजरा देखने को मिलेगा, बाजरा देखने को मिलेगा, रागी देखने को मिलेगा, ठीक है, मक्का देखने को मिलेगा। तो ये सारे किस में आते हैं, तो मिलेट्स के कैटेगरी में आते हैं। तो इस वाले बजट में क्या किया गया है, इस वाले बजट में मिलेट को श्री अन्ना के नाम से डिनोट किया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखो एक प्रोजेक्ट है, कौन सा प्रोजेक्ट है, कहाँ पे है, देखते हैं। अपर भद्रा, अपर भद्रा प्रोजेक्ट जो है प्यारे बच्चों, ये कौन से राज्य से बिलोंग करता है, आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। अपर भद्रा प्रोजेक्ट, तो अपर भद्रा प्रोजेक्ट आपको कहाँ देखने को मिलेगा, कर्नाटका के अंदर। कर्नाटका के सीएम कौन हो जाएंगे, तो बासवराज बोम्मई साहब। कौन हो जाएंगे, तो बासवराज बोम्मई साहब जो है ये कर्नाटका के सीएम हो जाएंगे। अब जानते हैं अपर भद्रा प्रोजेक्ट क्या है। अपर भद्रा प्रोजेक्ट जो है बेसिकली प्यारे बच्चों, ये प्रोजेक्ट क्या है, तो ये प्रोजेक्ट ये है कर्नाटका के उन प्लेसेस, कर्नाटका के वो प्लेसेस पे इरिगेशन के लिए यानी कि खेती के लिए पानी पहुंचाने का काम किया जाएगा। इरिगेशन के लिए पानी यानी कि वाटर को पहुंचाने का काम किया जाएगा। और ये प्रोजेक्ट जो है प्यारे बच्चों, ये कौन से रिवर के ऊपर बनने वाला है, तो ये जो प्रोजेक्ट जो है ये भद्रा रिवर आपको देखने को मिलेगा, भद्रा रिवर देखने को मिलेगा, इसके ऊपर बनने वाला है, ठीक है। तो अपर भद्रा प्रोजेक्ट जो है प्यारे बच्चों, ये भद्रा रिवर के ऊपर बनने वाला है। भद्रा रिवर आपको कहाँ देखने को मिलेगी, जैसे तुंग और भद्रा, तुंग भद्रा रिवर आपको कहाँ देखने को मिलेगा, तो ये भी आपको कर्नाटका के अंदर देखने को मिलेगा, जहां पे तुंग और भद्रा रिवर मिलती हैं। तो भद्रा रिवर के ऊपर एक प्रोजेक्ट को बनाया जा रहा है, किस लिए बनाया जा रहा है, तो उन एरियाज में पानी पहुंचाने के लिए जिन एरियाज में कर्नाटका के अंदर पानी नहीं पहुंच पा रहा है। जो कर्नाटका का सेंट्रल वाला पार्ट है वहां पे पानी नहीं पहुंच पाता है और इस वजह से ये प्रोजेक्ट की शुरुआत की जा रही है। देखो इस बार का बजट जो आया है प्यारे बच्चों, इसमें क्या हुआ है, इसमें पैसे अलॉट किए गए हैं। किसके द्वारा? तो यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा जो भद्रा प्रोजेक्ट है, जो अपर भद्रा प्रोजेक्ट है, इसके लिए क्या किया गया है, तो पैसे अनाउंस किए गए हैं कि इस प्रोजेक्ट को शुरुआत करने के लिए या उस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए कितना पैसा फंड करेगी सरकार, तो तिरपन सौ करोड़ रुपए जो है ये यूनियन गवर्नमेंट जो है ये फंड करने वाली है। किसको? कर्नाटका को, ठीक है। और क्या बनाने के लिए, तो अपर भद्रा प्रोजेक्ट बनाने के लिए कौन से रिवर के ऊपर, तो भद्रा प्रोजेक्ट के ऊपर। और ये भद्रा है रिवर बहती कहाँ पे है, तो कर्नाटका राज्य में बहती है, ठीक है। आगे आगे देखो, अडानी जी का शेयर आप सभी को पता है, ठीक है, बहुत ज्यादा डाउन चला गया है। और हाल ही में क्या न्यूज आता है, देखो क्या हो रहा है। Adani group recently acquires Haifa port, it is in which country. Haifa port जो है प्यारे बच्चों, ये कौन से कंट्री से बिलोंग करता है, क्वेश्चन पूछ रहा है, तो इजराइल से बिलोंग करता है कौन सा, हाइफा पोर्ट, ठीक है। हाइफा पोर्ट, यहाँ पे आपको कौन सी सी देखने को मिलेगी, तो मेडिटेरियन सी देखने को मिलेगी, ठीक है। और ये पोर्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भारत के लिए, क्यों? तो इससे क्या होगा, यूरोपियन यूनियन और भारत के बीच में जो ट्रेड है, जो ट्रेड है प्यारे बच्चों, इसको बढ़ावा मिलने वाला है। और हाल ही में जो अडानी ग्रुप है, इसने हाइफा पोर्ट को एक्वायर कर लिया है, कब तक के लिए, 2025 के लिए, कितने में, तो 1.2 बिलियन में, 1.2 बिलियन में। किन किन लोगों ने मिलकर एक्वायर किया है, तो एक ग्रुप है कौन सी, अडानी ग्रुप, ये भारत की सभी जानते हैं, और दूसरा है गैडोट ग्रुप, ठीक है। इसमें गैडोट ग्रुप का शेयर है 30% और इसमें अडानी का शेयर है 70%। तो गैडोट ग्रुप और अंबानी ग्रुप के द्वारा इजराइल में एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पोर्ट देखने को मिलेगा जिसका नाम है हाइफा पोर्ट। आपको याद होगा 1918 में, यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का टाइम था, ठीक है, जब एक बैटल होता है जिसको हम कहते हैं battle of Haifa, battle of Haifa, ठीक है। इस बैटल में भारत के तीन शहरों से फोर्सेस ने पार्टिसिपेट किया था, किसके खिलाफ, तो ब्रिटिशर्स के खिलाफ, तो इसीलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और जो इजराइल के प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम क्या हो जाएगा, Benjamin Netanyahu, Benjamin, Benjamin Netanyahu, इन्होंने कहा इससे ये होगा कि भारत और इजराइल के बीच में, भारत और इजराइल के बीच में बहुत अच्छा क्या होने वाला है, रिश्ता होने वाला है, ठीक है। तो अडानी ग्रुप ने हाल ही में इजराइल के अंदर एक हाइफा पोर्ट है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको एक्वायर कर लिया है कितने में, 1.2 बिलियन में, कितने सालों के लिए, तो पच्चीस, 2025 तक के लिए एक्वायर कर लिया है दो लोगों ने मिलकर, एक अडानी ग्रुप और एक गैडोट ग्रुप, ठीक है। 70% 30% इनका शेयर होने वाला है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखो ये क्या है प्यारे बच्चों, तो ये है याया सो, याया सो ये है कहाँ पे, तो ये आपके लद्दाख में मिलेगा। ये एक लेक है प्यारे बच्चों कहाँ पे? लद्दाख में। लद्दाख क्या है? तो लद्दाख एक यूनियन टेरिटरी है। कब बनती है? तो 2019 में, ठीक है, 2019 के अंदर। अब हो क्या रहा है प्यारे बच्चों, याया so known as birds paradise, ठीक है, ये जो याया सो लेक है प्यारे बच्चों ये बर्ड्स के लिए बहुत ज्यादा फेमस है, ठीक है, बर्ड्स के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। पूछ रहा है कि ये कौन से यूनियन टेरिटरी में है, तो ये आपके लद्दाख यूनियन टेरिटरी में। अब न्यूज क्या है जानते हैं। <clears throat> न्यूज ये है प्यारे बच्चों कि लद्दाख के अंदर ये जो याया सो, याया सो, याया सो लेक है प्यारे बच्चों, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है किसके लिए? तो बर्ड्स के लिए। यहाँ पे किस टाइप की बर्ड्स मिलती हैं? तो यहाँ पे ज्यादातर आपको कौन सी बर्ड मिलेगी प्यारे बच्चों? तो यहाँ पे आपको मिलेगी ब्लैक नेक क्रेन्स। कौन सी मिलेगी? तो ब्लैक नेक क्रेन्स देखने को मिलेगी। ये जो लेक है प्यारे बच्चों ये लगभग 4300 फीट ऊपर ये लेक है प्यारे बच्चों, ऊंचाई में लेक है, ठीक है। और यहाँ पे ये बर्ड देखने को मिलेगी। तो बोल रहा है कि ये जो याया सो है प्यारे बच्चों, इसको क्या डिमांड किया जा रहा है? तो इसको डिमांड किया जा रहा है बायोडाइवर्सिटी साइट बनाने के लिए, बायोडाइवर्सिटी साइट के अंदर शामिल करने के लिए। क्यों? क्योंकि ये जो रिवर है प्यारे बच्चों ये धीरे धीरे क्या हो रहा है, श्रिंक हो रहा है, यानी कि इसकी जो पानी है वो धीरे धीरे क्या हो रही है, कम होते जा रही है। तो याया सो रिवर जो है, जो कि बर्ड्स के लिए एक पैराडाइज माना जाता है, ये कौन से यूनियन टेरिटरी में है? तो ये आपके लद्दाख यूनियन टेरिटरी में। लद्दाख कब बनता है? तो 2019 में इसे यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया जाता है। ये लेक जो है ये कितने फीट ऊपर है? तो 4300 की ऊंचाई के फीट में है ये, ठीक है। यहाँ पे कौन कौन सी बर्ड्स देखने को मिलती है? तो ब्लैक नेक क्रेन्स नाम के एक बर्ड्स आपको देखने को मिलेगी। आगे देखो, ग्रोथ प्रोजेक्शन किया है किसके द्वारा? तो देखो world economic outlook, world economic outlook जो है ये रिलीज करता है कौन? IMF, Indian Monetary Fund, sorry International Monetary Fund. कौन सा ऑर्गेनाइजेशन? तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है। ये साल में दो बार रिलीज करता है क्या? ये साल में दो बार यानी कि ट्वाइस रिलीज करता है क्या? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, ठीक है। इस वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक में ये बताता है कि पूरी दुनिया की जो इकोनॉमी है वो किस दर से आगे बढ़ने वाली है। तो हाल ही में जनवरी 2023 के लिए इसने क्या प्रोजेक्शन किया है? तो देखो जनवरी 2023 के लिए इसने प्रोजेक्शन ये किया है कि जो ग्लोबल इकोनॉमी है प्यारे बच्चों, जो ग्लोबल इकोनॉमी है 2022 में ये कितने रफ्तार से बढ़ रही थी? तो 3.4% के रफ्तार से बढ़ रही थी। 2023 में कितने रफ्तार से बनेगी? तो 2.9% के रफ्तार से बढ़ेगी। और 2024 में ये 3.1 के रफ्तार से बढ़ने वाली है, ठीक है। तो ये किसने बताया है? तो ये बताया है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक ने। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक को रिलीज कौन करता है? तो Indian monetary sorry International Monetary Fund. आइए क्वेश्चन पूछ रहा है कि which of the following international organisation release economic outlook. तो इकोनॉमिक आउटलुक को रिलीज करने का काम कौन करता है? तो आईएमएफ।
आईएमएफ की अगर मैं बात करूं प्यारे तो आईएमएफ की स्थापना कब होती है? तो आईएमएफ की स्थापना होती है 1945 में। इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? तो इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा वॉशिंगटन डीसी के अंदर, वॉशिंगटन डीसी के अंदर। इसकी जो मैनेजिंग डायरेक्टर है प्यारे बच्चों, ये कौन है आप मुझे बताओगे? और इसकी जो डिप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर है वो हाल ही में बनी गई थी, किसको बनाया गया था? तो गीता गोपीनाथ को, गीता गोपीनाथ को। ये किस टाइप का ऑर्गेनाइजेशन है प्यारे बच्चों? तो ये फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन, फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। और ये किसके अंतर्गत काम करती है अगर क्वेश्चन पूछेगा तो ये यूनाइटेड नेशंस के अंतर्गत काम करती है। किसके अंतर्गत काम करती है? तो यूनाइटेड नेशंस के अंतर्गत काम करती है। और यूनाइटेड नेशंस की कौन से प्रिंसिपल ऑर्गन के अंतर्गत काम करती है? तो इकोसोक के अंदर काम करती है, ठीक है। तो कौन सी वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसने हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक को रिलीज किया है, या हर साल वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक को कौन रिलीज करती है? तो पहली बार इसने रिलीज किया था कब? 2015 में, ठीक है। और अब जो है ये जनवरी 2023 में ये दोबारा रिलीज करती है, जिसमें इसने ये बोला है क्या, तो जो ग्लोबल इकोनॉमी है वो किस रफ्तार से बढ़ने वाली है ये इसको बताया है। साथ ही साथ इसने एडवांस इकोनॉमिक्स के बारे में बताया और साथ ही साथ इसने इमर्जिंग मार्केट डेवलपिंग इकोनॉमिक्स के बारे में भी बताया है। इक्कीस इसी के द्वारा ये भी बताया गया है प्यारे बच्चों, इसी के द्वारा ये भी बताया गया है तो कि जितने भी इकोनॉमीज है ना, जितने भी डेवलपिंग इकोनॉमीज हैं, उसमें जो सबसे रफ्तार से बढ़ने वाली है 2024 के अंदर वो कौन बढ़ने वाला है? तो वो इंडिया बढ़ने वाला है, ठीक है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखना है। आगे देखो, एक मीटिंग का आयोजन होता है किसके द्वारा? तो ये आयोजन होता है वॉशिंगटन के अंदर। कहाँ होता है? वॉशिंगटन डीसी के अंदर। कहाँ हो जाएगा? तो ये आपके यूएसए के अंदर हो जाएगा। इसके द्वारा क्या होता है प्यारे बच्चों? तो यहाँ पे यूएस की, यूएस के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मौजूद होते हैं, साथ ही साथ इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मौजूद होते हैं। और ये लोग किसके ऊपर चर्चा करते हैं प्यारे बच्चों? तो ये लोग चर्चा करते हैं initiative on critical and emerging technologies, ठीक है। तो एक बैठक होती है कहाँ पे? वॉशिंगटन डीसी के अंदर, जिसमें दो देश पार्टिसिपेट करते हैं, भारत और यूएसए। ये जो मीटिंग होती है कि किसके बीच में होती है? तो यूएसए के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, ठीक है। और ये जो मीटिंग है वो कौन से मुद्दे पे होती है? तो क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज के ऊपर ये मीटिंग होती है। आइए क्या पूछ रहा है, इनॉग्रल इंडिया यूएस इनिशिएटिव, ठीक है, ये पहली बार हो रही है, ठीक है। ये जो इस मुद्दे पे जो बैठक हो रही है, कौन से मुद्दे? आईसीईटी, इस मुद्दे पे जो ये बैठक हो रही है ये पहली बार हो रही है। और पूछ रहा है कि ये किसके, कहाँ पे इसका आयोजन किया जा रहा है? तो वॉशिंगटन डीसी में इसका आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। क्वेश्चन आपसे ऐसा पूछ लेगा प्यारे बच्चों कि भारत के तरफ से कौन पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो भारत की तरफ से कौन करेंगे? हमारे अजीत डोभाल साहब। कौन करेंगे? तो हमारे जो चीफ सिक्योरिटी एडवाइजर है, हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है वो कौन हो जाएंगे? अजीत डोभाल। और यूएसए की तरफ से कौन पार्टिसिपेट कर रहा है? तो यूएसए की तरफ से कर रहे हैं कौन? जेक, जेक <clears throat> सोलिवन, जेक सोलिवन कर रहे हैं, ठीक है। तो यूएसए की तरफ से जेक सोलिवन कर रहे हैं और भारत की तरफ से जो एनएसए के चीफ हैं कौन? तो अजीत डोभाल, ठीक है। तो ये पहली मीटिंग हो रही है इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखो आईआईआरएफ, ठीक है। आईआईआरएफ क्या है प्यारे बच्चों? तो Indian institutional ranking framework, Indian institutional ranking framework, ये क्या काम करती है प्यारे बच्चों? तो ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर आती है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत आती है। और ये क्या करती है प्यारे बच्चों? ये रिपोर्ट बनाती है। किसके ऊपर रिपोर्ट बनाती है? तो मैनेजमेंट स्टडीज के ऊपर, ठीक है। भारत के अंदर जो आपको मैनेजमेंट यूनिवर्सिटीज देखने को मिलेंगे, मैनेजमेंट यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी जो है किस टाइप के देखने को मिलेंगे? या तो वो सरकारी होंगे यानी कि गवर्नमेंट वाले होंगे, और या तो वो प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स होंगे, ठीक है। तो जो आईआईआरएफ है ये क्या है? एक रिपोर्ट बनाती है। ये रिपोर्ट किसके ऊपर बना रही है? तो ये रिपोर्ट बना रही है मैनेजमेंट यूनिवर्सिटीज के अंदर। भारत के अंदर दो टाइप की मैनेजमेंट यूनिवर्सिटीज होंगे, या तो सरकारी या तो प्राइवेट। तो पूछ रहा है प्यारे बच्चों, which college tops the list of IIRF MBA ranking 2023। IIRF का जो एमबीए रैंकिंग है यानी कि वो कौन सा कॉलेज है या कौन सा यूनिवर्सिटी है जो कि एमबीए की पढ़ाई सबसे बेहतरीन कर रहा है, या एमबीए के रिजल्ट्स उसके बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, प्लेसमेंट्स बहुत अच्छा है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, टीचर्स अच्छे हैं, तो कुछ पैरामीटर्स हैं उस पर ये देखती हैं। तो बोल रहा है कि कौन इसमें टॉप किया है, तो सरकारी में टॉप किसने किया है प्यारे बच्चों? तो सरकारी में टॉप किया है कौन? आई एम अहमदाबाद, ठीक है। दूसरे नंबर पे कौन है? बेंगलुरु। तीसरे नंबर पे कोलकाता, चौथे पे लखनऊ। तो ये तो सरकारी की बात हो गई। अगर मैं बात करूं प्राइवेट की, तो वो कौन सा प्राइवेट कॉलेज हो जाएगा प्यारे बच्चों? तो प्राइवेट कॉलेज हो जाएगा कौन सा? सेंट जेवियर। सेंट जेवियर आपको पता है हर शहर में आपको देखने को मिलेगा, बट कौन सा सेंट जेवियर प्यारे बच्चों? तो ये हो जाएगा जमशेदपुर वाला, ठीक है। तो एमबीए की पढ़ाई में, एमबीए की पढ़ाई में प्यारे बच्चों, ये एमबीए के रिजल्ट्स में जो सबसे बेहतरीन काम करने वाली यूनिवर्सिटी हो जाएगी वो कौन सी हो जाएगी? सरकारी में तो ये हो जाएगी, ठीक है, और प्राइवेट में कौन हो जाएगी? तो सेंट जेवियर हो जाएगी। कौन सी वाली? तो जमशेदपुर। कहाँ पे है ये? तो ये आपके टाटा नगर में, ठीक है। आगे देखो, हर घर ध्यान एक इनिशिएटिव की शुरुआत की गई थी प्यारे बच्चों, कब? अक्टूबर 2022 में। अक्टूबर 2022 में एक इनिशिएटिव की शुरुआत की गई थी जिसका नाम था हर घर, हर घर ध्यान, आपको नाम से समझ में आ रहा होगा, ध्यान लगाना यानी कि मेडिटेट करना है। तो ये जो इनिशिएटिव था ये किसके ऊपर था? तो मेडिटेशन के ऊपर था, मेडिटेशन के ऊपर था। और इसकी शुरुआत कब होती है? अक्टूबर 2022 में। ये जो इनिशिएटिव है कब तक चलने वाला है? तो ये इंडिपेंडेंस डे यानी कि 15 अगस्त तक चलने वाला है, 15 अगस्त 2023 तक ये चलने वाला है, ठीक है। तो पूछ रहा है कि हर घर ध्यान जो है कैंपेन है ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो दो मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जिसके हेड कौन हो जाएंगे? जी किशन रेड्डी जी, और किसके द्वारा? तो आर्ट ऑफ लिविंग फाउंडेशन, ठीक है। तो ए और C is going to be the right answer, ठीक है। हर घर ध्यान क्या है प्यारे बच्चों? तो जो युवा है, जो यूथ है, जो यूथ है प्यारे बच्चों, जो युवा है उसको मेडिटेशन के तरफ, मेडिटेशन के तरफ क्या करना है? आगे बढ़ाना है, जिससे क्या होगी? उनकी मेंटल हेल्थ, उनकी फिजिकल हेल्थ में क्या होगा? बढ़ोतरी आएगी, ठीक है। तो युवाओं को मेडिटेशन की तरफ आगे ले जाने के लिए क्या लॉन्च किया गया था? तो हर घर ध्यान लॉन्च किया गया था। कब किया गया था? तो अक्टूबर 2022 में। ये कैंपेन कितने सालों का है? तो ये 15 अगस्त 2023 तक ये कैंपेन चलने वाला है। इस कैंपेन को इनॉग्रेशन किसने किया, किया, किया था? तो श्री श्री रविशंकर ने। किसने इनॉग्रेट किया था? तो श्री श्री रविशंकर जी ने इसका इनॉग्रेशन किया था, ठीक है। आगे आगे देखो, अटल पेंशन योजना, इसकी शुरुआत कब होती है प्यारे बच्चों? तो अटल बिहारी वाजपेयी के नाम से, अटल बिहारी वाजपेयी के नाम से इसकी शुरुआत की गई थी। कब? 2015 में। इसमें होता क्या है, जो 60 साल वाले बच-, जो 60 साल वाले बुजुर्ग हैं, यानी कि ओल्ड पीपल है, ओल्ड पीपल है, इनको क्या प्रोवाइड करेगी? तो इनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो क्या देगी? तो उनको पेंशन देगी। पेंशन कितना देगी प्यारे बच्चों? तो पेंशन देगी कितना? 1000 से लेकर 5000 तक, ठीक है। तो जो अटल पेंशन योजना है इसकी शुरुआत कब होती है? 2015 में होती है। इसका मेन मोटिव क्या है? तो जो, जो ओल्ड पीपल है, जो 60 साल से उम्र से ज्यादा के लोग हैं, वो क्या करेंगे? अपना इनरोलमेंट करेंगे और इनरोलमेंट करने के बाद हर महीने उनको 1000 से लेकर 5000 के बीच में क्या दिया जाएगा? पेंशन दिया जाएगा। इसका मेन मोटिव क्या है प्यारे बच्चों? तो इसका मेन मोटिव ये है कि जैसे जो सरकारी नौकरी में है तो उसका तो कोई दिक्कत नहीं है, सरकारी नौकरी में तो पेंशन मिलता है, बट कोई व्यक्ति किसी दुकान में काम कर रहा था उसको पेंशन मिलेगा नहीं मिलेगा। यानी कि वो लोग जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में है, वो लोग जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में से बिलोंग कर रहे हैं या अनऑर्गेनाइज सेक्टर में पहले काम करते थे, उनको पेंशन तो मिलता नहीं था, तो इसीलिए इनको पेंशन दिया जाएगा किसके द्वारा? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। और हाल ही में एक रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट कितनी क्या आई है कि ये रिपोर्ट में कहा गया है कि ये जो अटल पेंशन योजना है ये इसने क्या लैंडमार्क क्रॉस कर लिया है। कितना लैंडमार्क क्रॉस कर लिया है, यानी कि इसमें जो इनरोलमेंट्स हैं वो कितने देखने को मिलेंगे? तो 5 करोड़ से ज्यादा इसमें इनरोलमेंट्स देखने को मिलेंगे, यानी कि 5 करोड़ से ज्यादा लोग जो हैं वो इसमें इनरोल हो गए, ठीक है। यही आपका न्यूज था। आगे बढ़ते हैं, कुछ वन लाइनर्स देख लेते हैं।
आपको पता है कि forty seven Indian coast guard day हाल ही में हमने सेलिब्रेट किया कब? फर्स्ट फरवरी को। इंडियन कोस्ट गार्ड की बात करूं तो हमारे वाटर बॉडीज को प्रोटेक्ट करने का काम किसका होगा, होता है? कोस्ट गार्ड का। इसकी स्थापना कब होती है? 1977 में। हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगा। हाल ही में पठानिया साहब को इनका चौबीसवां डायरेक्टर जनरल बनाया जाता है और इसका मोटो क्या हो जाएगा? We protect. ठीक है, आगे कल्पना चावला डेथ एनिवर्सरी हाल ही में हमने सेलिब्रेट किया कब? फर्स्ट फरवरी को। ठीक है, ये पहली भारतीय महिला थी जिन्होंने स्पेस पे पहुंची थी। वर्ल्ड वेटलैंड्स डे आपको याद होगा, वेटलैंड कन्वेंशन, वेटलैंड कन्वेंशन हुआ था, कब हुआ था प्यारे बच्चों? वेटलैंड कन्वेंशन हुआ था 1971 में, ये हमने ऑलरेडी पढ़ा है। ठीक है, तो 2023 में वेटलैंड डे सेलिब्रेट कर रहे हैं, कब? सेकेंड फरवरी को। इस बार का थीम क्या है? तो it's time for wetlands restoration. ठीक है, आगे आगे बोल रहा है सूरज कुंड मेला कहां पे है प्यारे बच्चों? सूरज कुंड, तो ये आपको कहां देखने को मिलेगा? फरीदाबाद हरियाणा के अंदर देखने को मिलेगा। और ये दुनिया का सबसे बड़ा क्या होता है? तो दुनिया का सबसे बड़ा क्राफ्ट मेला होता है। दुनिया का सबसे बड़ा किस टाइप का मेला होता है? क्राफ्ट मेला होता है। और इसकी शुरुआत हो चुकी है कब से कब तक? तो 3 फरवरी से लेकर 19 फरवरी तक ये चलने वाला है। अगला आ रहा है क्या? जी ट्वेंटी का पहला एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप का मीटिंग है, इसके आयोजन कहाँ पे हो रही है? बेंगलुरु के अंदर। कब से कब तक? तो 5 से 7 फरवरी के अंदर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे जो हमारे फॉर्मर लॉ मिनिस्टर थे जिनके समय पे फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978 पास हुआ था, क्या नाम है उनका? शांति भूषण जी। ठीक है, उनकी 97 के एज में क्या हो जाती है? मौत हो जाती है। त्रिशकारी प्रहार, ठीक है, ये क्या है? एक्सरसाइज है। इसका आयोजन कब से कब तक हो रहा है प्यारे बच्चों? 21 से लेकर 31 जनवरी तक इसका आयोजन होता है। कहाँ पे? तो नॉर्थ बंगाल वाले रीजन में। ठीक है, इसमें पार्टिसिपेट कौन करती है? तो सीएपीएफ इसमें पार्टिसिपेट करती है, आर्मी इसमें पार्टिसिपेट करती है और इंडियन एयरफोर्स इसमें पार्टिसिपेट करती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे देखो, पाकिस्तान में बहुत बुरा हाल है, आप सभी को पता है। पाकिस्तान का जो इन्फ्लेशन रेट है वो पिछले 48 साल में कोई नहीं, कोई नहीं।